नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। यदि आप UPTET 2019 की परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो एग्जाम से पहले इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखें। दिनांक 8 जनवरी 2020 को सरकारी विभाग के लगभग 200 विभाग के द्वारा देशव्यापी हड़ताल की घोषणा की जा चुकी है। तो हो सकता है कि इसके मद्देनज़र आवागमन भी पूरी तरीके से बाधित हो, तो आप एक प्रॉपर टाइम लेकर के घर से निकलें, भले ही आप एग्जाम सेंटर पर एक घंटे या फिर दो घंटे पहले पहुंच जाएं। हालांकि पीएनपी ने इस बार UPTET 2019 की परीक्षा में नियमावली में कुछ चेंजेस किए हैं और ऐसे अभ्यर्थी जो एग्जाम सेंटर पर 10 मिनट लेट भी पहुंचेंगे तो भी उनको परीक्षा देने से वंचित नहीं किया जाएगा। घर से निकलते समय आप निश्चिंत हो लें कि आपके पास ये चार चीज़ें आवश्यक रूप से होनी चाहिए। पहला, आपका एडमिट कार्ड। दूसरा, आवेदन करते समय जो भी आपने आईडी लगाई होगी वह ओरिजिनल, अगर आपकी आईडी में कुछ गड़बड़ी है तो उसके सपोर्ट में आप दूसरी आईडी जरूर रख लें। तीसरा, आपका इंटरनेट से प्राप्त अंकपत्र की सत्यापित प्रति या ओरिजिनल सर्टिफिकेट या फिर ओरिजिनल मार्कशीट। और चौथा, ब्लू या फिर black ball point pen. Exam centres पर पहुंचने के बाद से एग्जाम हॉल में जब आपको बुकलेट और OMR sheet मिल जाएगी तो आपको कोई भी हड़बड़ी नहीं दिखानी है। शांत मन से आपको OMR sheet को भरना है। भले ही आप एक दो प्रश्न कम हल करें, लेकिन OMR sheet को ध्यानपूर्वक भरें, क्योंकि प्रत्येक वर्ष पीएनपी के द्वारा हजारों अभ्यर्थियों का रिजल्ट इसलिए रोक दिया जाता है कि उन्होंने OMR sheet गलत तरीके से भरी होती है। दोस्तों, OMR sheet को सही तरीके से कैसे भरना है इसके रिगार्डिंग मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद से आप उस वीडियो को अवश्य देखें। अंत में Career Bit की पूरी टीम की तरफ से आप सभी को UPTET 2019 की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी इसमें बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करने जा रहे हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के चैनल के साथ। धन्यवाद।